दोस्तों अगर आपका एक YouTube चैनल है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा important होने वाली है क्योंकि copyright strike का थोड़ा सा rule change कर दिया है YouTube ने अब अगर आपको वो rule पता नहीं चलेगा आपको मालूम नहीं होगा तो आप बहुत ज़्यादा problem में पढ़ सकते हैं स्टार्ट करने से पहले आपसे request करूँगा कि अगर आपने भी तक मारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीचेएगा कि आपने किसी की वीडियो उठाई और अपने चैनल पे डाल दी उस बंदे ने आपको एक वीडियो पे copyright इस्ट्राइक दे दिया लेकिन साथ ही साथ उसके पास एक और भी option होगा जो यूट्यूब ने अभी एड़ किया है और जब वो उस option को on कर देगा तो आप भविश्य में कभी भी उस चैनल की अगर वीडियो उठाके अपने चैनल पे अपलोड करेंगे तो यूट्यूब आपको automatically copyright strike दे देगा जी हाँ इस चीज़ का ध्यान रखे अब तक हर एक वीडियो पे manually copyright strike भेजा दाता था बट अब यूट्यूब ने चेंज कर दिया है कि एक वीडियो के बाद यूट्यूब automatically आपको copyright strike भेज देगा अगर आप बार बार एक ही यूट्यूबर की वीडियो उठाएंगे या उसका कोई पार्ट उठाएंगे इस चीज़ का अब आप विशेज तोर से ध्यान रखे और मुझे बताएं कि आपको ये अपडेट कैसा लगा वीडियो पसंद आई और लाइक कर देना शेयर कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना मिलता हूं मैं आपसे एक लिए वीडियो में तब तक कि लिए बाई थैंक्स फो वाचिंग